जवलपूर के नरवदा तर्ट सरश्वती घाट से गवारी तक पक्कापुल बनाने की मांग को लेकर सेक्रों ग्रामिनों ने जल सत्यागरे किया पदर्शन में ललपूर, डुडवारा, खुलरी, देवरी, सक्री, इमलिया, सही, करीब सहाट गाउं के ग्रामिन जल सत्यागर संग मरमर की मूर्तियां की कलाकृतिया टूरिजम वाले आसपास के टूरिस्ट स्पोर्ट, सहित रेलवे स्टेशन वर नैशनल हाईवे से कनेक्टिविटी आसान हो जाएगी। ग्रामिनों ने इस आंदोलन को बिना किसी राजनायतिक पार्टी के सहयोग के शुरू किया है इसके चलते आसपास के ग्रामों में जन जांग रुकता अभियान चलाया जा रहा है। दोनों सरकारे छलावा कर रही हैं। ग्रामिनों ने पानी में उतर कर घंटों तक जल सत्यागरह किया। इसके साथ ही चिताबनी भी दी कि आने वाले आगामी चुनाओं में इसका खामियाजा दोनों पार्टियों को भुगतना पड़ेगा। पूरी तरीकी से पिछड़ा हुआ है। यहां पर जो है ना यहां पर जो नगदी में कम से कब दस गाउं लगें। और यहां से पूरा आदवासी बावल च्छेत के सीधा जोड़ा हुआ है। कि जिसकी कनेक्टिविटी कूटी हुए है। हम लोगों को चाहिए वो पोड के काम हो यह स्टेशन हो या फिर हम लोगों को अपने राजस्व के काम हो या फिर हमारा बिलाक हो सहपुरा है। जाने आने में बहुत असुबदा होती है। शिक्षा की छेत में भी इस चेत के लोगों को बड़ी असुबदाओं का सामना करना पड़ता है। मेडिशन बगेरा यह मेडिकल भी यहां असपास नहीं पड़ती है। में रोड़ से कहने चाहिए यहां से में रोड़ पांच-छे किलोमेटर पड़ जाता है। तो एंसी समझ्याओं के रहते हुए है। क्योंकि हम लोग अनेक बरसों से मांग कर रहे हैं। अब हम लोगों थोड़ा के कहने चाहिए कि अब इसको विसेश रूप से अपने अधिकार समाझ के क्योंकि यहां पड़े लेके लोग भी हो गए। समझ गए हैं कि बिगार लड़े कुछ हम लोगों मिलने वाला नहीं है। सब्सक्राइब करना चाहिए यहां पर पूर में सरकार दोहरा पका पुल स्वीकित दिया गया था। सब्सक्राइब करने पाते हैं इसलिए हम लोगों की मांग है सबी से निवीदान सबी दल के लोग हैं हम लोग यहां पर कोई इसका ब्रूद ना करें और इसे प्रकापुल बना जाए। आगामी चुनाओ आने वाले हैं अगर इस प्रकापुल नहीं बनता है तो इस चुनाओ को यहां पर बूर्ट नहीं डालिए। जी हमारे यहां पर पचास गाओं हैं और यह पक्के पुल की मांग के कारण सत्ता गरें यह हम लोग को सत्ता गरें कम से करते करते तीन या चार बार हो गया है। हम लोग ने पिश्री वाली सत्ता गरें किया था और करते करा आज और करते रहेंगे। यह जो पुल है सरसुदी गाट से गवारी यह कम से कम पचास गाओं की को जोड़ेगा और यह पचास गाओं की भविश्का सवाल है। आज हमारी साथ जंता में युवा, महिला हैं सारे कोई जोड़े हुए हैं इन सब के भविश्का सवाल है। और हमें सिर्फ इसलिए जोड़े हैं आजियां कि चाहे वो शाशन हो चाहे प्रिशाशन हो चाहे नेतागण। हमारी सब से हाथ जोड़के प्रात्ना है कि हमारे इस पुल को बनने दीजिए। जो कि शाशन द्वारा दसो साल से सेंचन हो चुका है पिर किसी ना किसी कारण से यह विफल होता रहता है और बनता नहीं है। मैं किसी का नाम देना चाहता हूँ, हो सकता है राजनेतिक हो, हो सकता है यह किसी का मंशा नहीं हो, हो सकता है लोग सोचते हो कि इधर बनने से पुल यहां किसी चीज की हानी होगी। तो मैं बता देना चाहता हूँ यह किसी चीज की हानी नहीं होगी। यह सेरो एक मिट्टी का पहाड है और एक वो मिट्टी का पहाड है इन दोनों को जोडना है और जनता का भविश है और एक छोटा सा तर्क की बात करना चाहता हूं उनके लिए जो यह सोचते हैं कि यहां पर कुछ बनने से नुकसान होगा तो यह छोटा सा टापू है आठ सो जोड़ सकते हैं तो एक छोटे कंग्रीट पूल से आप ती सजया जनता को जोड़ सकते हो